Bollywood के फेमस एक्ट्रेस Ranbir Kapoor ने हाल ही में अपने पिता और इंडस्ट्री के लेजेंड Rishi Kapoor को खोया है। Ranbir Kapoor के दुख में alia bhatt लगातार उनके साथ हैं। आप सभी जानते हैं कि आलिया और रणबीर को लेकर लगातार मार्केट में खबरें चलती रहती हैं, जो कि उनके अफेयर को लेकर है। रणबीर और आलिया की लव लाइफ हमेशा सुर्खियों में रहती है, चाहे उनके पिछले ब्रेकअप की बात हो या पिछले रिलेशनशिप की बात हो या उनके प्रशंसकों की बात हो। रणबीर की लाइफ को लेकर सभी को सब कुछ पता है, लेकिन कुछ समय से आलिया और रणबीर लगातार सुर्खियों में हैं, क्योंकि अक्सर Rishi Kapoor के इलाज के वक्त आलिया को कपूर परिवार के साथ न्यूयॉर्क जाते हुए भी देखा गया। हाल ही में Rishi Kapoor से जुड़ी एक बात सामने आई है, वो ये है कि Rishi Kapoor ने भी रणबीर और आलिया की शादी की इच्छा जाहिर की थी, लेकिन दुर्भाग्य ऐसा था कि ऐसा नहीं हो सका। अपने एक इंटरव्यू में Rishi Kapoor ने यह भी कहा था कि रणबीर किसी भीड़-भाड़ से परे कुछ लोगों के साथ ही शादी करने की सोच रहे हैं। मैं रणबीर की निजता का सम्मान करता हूं, क्योंकि वो एक निजी व्यक्ति है, इसलिए मैं कुछ दोस्तों और शुभचिंतकों को बुलाकर उन दोनों का आशीर्वाद देने के लिए कहूँगा और उन सबसे माफ़ी मांग लूँगा और समझा दूंगा कि रणबीर ज़्यादा लोगों में शादी नहीं करना चाहते। साल की शुरुआत से ही रणबीर और आलिया की शादी की अफवाहें तेज़ी से फैल रही थी। ये खबर भी आई है कि अपने जन्मदिन पर Rishi Kapoor आलिया को एक यादगार तोहफा देना चाहते थे और उन्होंने रणबीर और आलिया को एक साथ डिनर पर ले जाने का प्लान भी किया था। रणबीर और आलिया की शादी की अफवाहें इतनी ज़ोरों पर थी कि ये तक दावा किया गया था कि दोनों ने गुपचुप शादी का प्लान कर लिया है और शादी कर ली है। हालांकि ये सारी खबरें सच नहीं निकली और अब सामने आ रही खबर ये है कि Rishi Kapoor भी आलिया और रणबीर की शादी करवाना चाहते थे। एक बार फिर से आलिया रणबीर की शादी की अफवाहों को पेश करती दिख रही है मीडिया और हाल ही में Rishi Kapoor का देहांत हुआ है, इसलिए अभी तो रणबीर की शादी के कोई कयास नहीं लगाए जा सकते, लेकिन आगे आलिया और रणबीर क्या फैसला लेते हैं वो तो उन दोनों में से कोई एक जब इन्फॉर्म करेगा तभी पता चल पाएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.